इवनिंग फैंज वेलकम टू माई चैनल ब्लूमिंग क्राफ्ट आज मैं आपको सदा बहार पोद्द को कटिंग से कैसे त्यार किया जाता है सिखा रहे हूं मैंने चार पांच कलर्स की कटिंग ली है सदा बहार पो देगी जैसे कि नाम से ही जायर है सदा बहार ये पूरे साल फूल देते रहते हैं कोई भी आप इदरन पोट लें मिट्टी का पोट भढ़िया रहता है उसमें वैल ड्रॉइन स्वाइल डालें और थोड़ा सा उसको हलका गिला कर लिजिए चलिए अब हम कटिंग लगाते हैं यह दिखें यह थोड़ा सा बड़ा है मैं इसको कट कर लेती हूँ इसके हम दो पीस लगा देंगे वीच्छे से लीव्ज रिमूव कर देंगे आपको तो एक पेचकस की मतलब से इसको लगा रही हूँ ऐसे पूरे गंबले में हम ऐसे कटिंग लगा देंगे इसकी कई बारी कुछ चलती है कई नहीं चलती जब यह पूरा मर्टी कलर कॉन कलर में फूल देगा बहुत ही अच्छा लगएगा यह यह दिखें इस टाइप से आप लगाते जाएं इसमें वाइट है डाक रेड है लाइट पिंक है परपल है पांचे कलर्स हैं तो यह बहुत ही सुन्दर लुक देगा जैसी त्यार होगा मैं द्वारा आपसे इसकी वीडियो शेयर करूंगी इस टाइप से आप लगा लीजिये सभी थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो